हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 4.1 का Question number 2। तो Question number 2 क्या कहता है, name the line given in all possible. यहाँ पे ब्रैकेट में 12 दे रखा है, यानी कि 12 पॉसिबिलिटी हो सकती हैं। All possible ways, choose only 2 letters at a time from the 4 given. तो यहाँ पे कह रहा है ये हमें एक लाइन दे रखी है और इस लाइन के हमें नाम लिखना है और मैक्सिमम हम कितने लेटर्स यूज कर सकते हैं, 2 लेटर्स। ठीक है, 2 लेटर्स का यूज करके हमें इसके नाम लिखने हैं। तो कितने नाम लिख सकते हैं, अब यहाँ पे देखो, जैसे एक ये हमारा पॉइंट है, एक ये हमारा पॉइंट है, इन दो पॉइंट्स को मिला देते हैं तो ये हमारी एक लाइन बन जाएगी ए बी। सिमिलरली यहाँ पे हम इसको बोल सकते हैं बी ए, दोनों तरफ से बोल सकते हैं। और फिर हम क्या करते हैं, यहाँ पे बी ले लेते हैं और सी ले लेते हैं। तो, तो इस बी और सी से हम इस तरह से लिख सकते हैं बी सी, तो बी और सी से जाने वाली लाइन होगी। सी बी भी लिख सकते हैं हम इसको। और इस लाइन को क्या नाम दे सकते हैं, यहाँ पे ये दो पॉइंट्स हैं सी और डी, तो सी और डी से जाने वाली लाइन होगी सी डी। इस तरह से हम इसको डी सी भी लिख सकते हैं। अब यहाँ पे हम नाम रखने के लिए क्या करते हैं, एक स्टेप गैप कर देते हैं, यानी कि वन ए से सी पे देखते हैं, तो ये ए सी इसका नाम हो जाएगा और इसका अगर हम उल्टा करें तो ये सी ए हो जाएगा। इस तरह से यहाँ पे अगर हम बी से डी पे जाएं तो यहाँ पे ये बी डी नेम हो जाएगा इसका और इसका उल्टा डी बी हो जाएगा। और इस तरह से एक हमारा इन दोनों को मिला लेते हैं, यानी कि ए डी हो जाएगा, डी ए हो जाएगा। तो यहाँ पे 12 पॉसिबिलिटीज़ हैं और जो है 12 तरीके से हमने यहाँ पे इसके नाम लिख लिए। तो एक लाइन के जो है ना, अगर इस पे हमने 4 पॉइंट्स ले लिए तो 12 तरीके से इसको हम बोल सकते हैं। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।